बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पहल पर लोकसभा चुनाव से पहले सभी विपक्षी दलों को एक मंच पर लाने के मकसद से राजधानी पटना में 12 जून को संयुक्त बैठक प्रस्तावित है। इसके लिए ज़ोर शोर से तैयारियाँ भी की जा रही हैं, लेकिन इस बीच खबर आ रही है कि अब यह मीटिंग उस दिन नहीं होगी। महागठबंधन सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक विपक्षी दलों की यह बैठक 23 जून को हो सकती है। पटना के ज्ञान भवन में होनी थी बैठक। बिहार जदयू के नेता विपक्षी दलों की होने वाली बैठक स्थगित किए जाने के मामले में कुछ भी बोलने से बच रहे हैं। पटना के ज्ञान भवन में 12 जून को दो बजे तक निर्धारित की गई थी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अधिकांश विपक्षी दलों को बैठक के लिए आमंत्रण भेजा था। खुद सबसे बात भी की थी। जदयू नेताओं की तरफ़ से यह दावा भी किया जा रहा था कि अधिकांश विपक्षी दल बैठक में शामिल होंगे और पूरे देश को बीजेपी के खिलाफ एक मैसेज दिया जाएगा। लेकिन बैठक में विपक्षी दलों के बड़े नेता के नहीं आने के कारण नीतीश कुमार को फ़िलहाल इस बैठक को टालने का फैसला लेना पड़ा है। कांग्रेस के नेताओं के साथ दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल को लेकर भी संशय बना हुआ था, क्योंकि केजरीवाल केंद्र सरकार की ओर से लाए गए अध्यादेश के खिलाफ विपक्षी दलों के बड़े नेताओं से मिलकर समर्थन मांग रहे हैं। कांग्रेस से भी समर्थन मांग रहे हैं, लेकिन कांग्रेस की ओर से अब तक समर्थन देने का कोई भी फैसला नहीं लिया गया है। ऐसे में केजरीवाल के भी विपक्षी दलों की बैठक में आने की संभावना नहीं रह गई थी। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर और बैठक में बुलाया ही नहीं गया था। ऐसे में जब अधिकांश विपक्षी दलों के बड़े नेता बैठक में नहीं आ रहे थे तो बीजेपी के खिलाफ 2024 में जिस मकसद से बैठक बुलाई गई थी, वह कहीं से पूरा होते हुए दिख नहीं रहा था। और इसी कारण नीतीश कुमार ने फ़िलहाल इसे टालने का फैसला ले लिया है। लेकिन सूत्रों के मुताबिक जल्द ही कांग्रेस नेताओं से बातचीत कर अगली तिथि तय की जाएगी। अभी नीतीश कुमार को विपक्षी दलों की एकजुटता की मुहिम के तहत बैठक नहीं होने के कारण एक बड़ा झटका लगा है। बैठक को लेकर पहले से संशय की स्थिति बनी हुई थी, क्योंकि कांग्रेस अध्यक्ष और राहुल गांधी की अनुपस्थिति में बैठक का क्या भविष्य होता, इस बारे में कुछ स्पष्ट नहीं था। वहीं तमिलनाडु के सीएम स्टालिन ने भी 12 जून की बैठक में हिस्सा लेने में असमर्थता जताई थी और तिथि को आगे बढ़ाने की बात कही थी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पिछले कई महीने से इस मुहिम में जुटे हुए थे। उन्होंने कई प्रांत के मुख्यमंत्रियों और विपक्षी दलों के सुप्रीमो से मुलाकात कर विपक्षी एकजुटता में शामिल होने के लिए तैयार किया था। इस कड़ी में वे दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, पश्चिम बंगाल के सीएम ममता बनर्जी, सपा प्रमुख अखिलेश यादव, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार, उद्धव ठाकरे, सीपीएम के लीडर सीताराम येचुरी और सीपीआई नेता डी राजा से मुलाकात की थी। साथ ही सभी को बैठक में बुलाने के लिए निमंत्रण भेज रहा था। इस खबर में इतना ही। ऐसी तमाम खबरों को जानने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।